कहते हैं कि इंसान के जीवन में कभी कभार ऐसे बदलाव आ जाते हैं जिन्हें देखकर इंसान हैरान हो जाता है कि आखिर उसके जीवन में ऐसे बदलाव आ कहां से गए। ऐसा ही जीवन अमांडा का था। उसका पूरा जीवन अच्छा था। कुछ ही सालों पहले उसकी शादी हुई थी और वो अपनी शादी से बहुत ही ज्यादा खुश थी। लेकिन दो साल बाद ही उसके शादी के बाद का जो जीवन था वो काफी मुश्किल होने लगा। उसके जो रिश्ते थे अपने पति से वो काफी खराब होने लगे। उनके बीच लड़ाइयां होने लगी और धीरे धीरे ये लड़ाइयां बढ़ती गई और बात डिवोर्स तक आ गई। अमांडा ने बहुत कोशिशें करी लेकिन डिवोर्स नहीं रुका और कुछ ही हफ्तों पहले उसका डिवोर्स हो गया। अब उसका पूरा जीवन जो था वो बदल गया था। उसके सामने की जो जिंदगी थी वो एकदम नई पड़ी हुई थी। अमांडा को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि आखिर उसे क्या करना चाहिए। उसके पास ना ही ज्यादा पैसे थे और ना ही ज्यादा हिम्मत, क्योंकि सारी हिम्मत तो वो खो ही चुकी थी। लेकिन जो थोड़ी बहुत हिम्मत उसके अंदर बची थी उसे समेटकर उसने फैसला किया कि वो अपने जीवन को एक नई तरीके से शुरू करेगी। लेकिन कहते हैं ना, हर चीज पैसे से होती है आजकल। अमांडा एक बहुत ही खराब फाइनेंशियल कंडीशन से गुजर रही थी और धीरे धीरे उसका जो जीवन था वो मुश्किल होता जा रहा था बिना पैसों के। लेकिन अमांडा को एक बात पता थी कि अगर उसने जल्द ही कुछ नहीं किया तब उसका जीवन और भी ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। इसलिए उसने समय रहते अपने आप को संभाला और एक जॉब की तलाश करी। जब उसे जॉब मिल गई तब उसने काफी मेहनत करी और दिन रात मेहनत करने के बाद वो थोड़ी सी फाइनेंशियल रूप से स्टेबल हो गई। उसके बाद उसने फैसला किया कि वो एक बजट बनाकर घर खरीदेगी। उसने पहले तो अपना एक कम बजट बनाया। उसके दिमाग में यही था कि वो पहले एक छोटा मोटा घर खरीद ले, उसके बाद जब उसके पास ज्यादा पैसे हो जाए तब वो एक बड़ा घर खरीदेगी। और यही सोचकर उसने अपना जो बजट डिसाइड किया था उस बजट में वो घर ढूंढने लगी। लेकिन उसका बजट बहुत ही ज्यादा कम था, जिसकी वजह से उसे कोई अच्छा घर नहीं मिल रहा था। वो जिस भी घर को देखती उसे वो घर पसंद नहीं आता। कोई घर छोटा होता और कोई घर रहने लायक ही नहीं होता। और वो क्या ज्यादा उम्मीद कर सकती थी इतने कम बजट में। लेकिन उसने फिर भी हार नहीं मानी। उसने काफी खोजबीन करी, जांच पड़ताल करी, इधर उधर फोन घुमाए, काफी प्रॉपर्टी डीलर से बात करी, तो उसे एक घर के बारे में पता चला।
उस घर को देखने के लिए प्रॉपर्टी डीलर के साथ अमांडा वहां पहुंची। अमांडा ने कुछ ज्यादा उम्मीदें नहीं रखी थी घर से, क्योंकि उसे पता था कि जितना मेरा बजट है उसमें बहुत छोटा ही घर आएगा, इसलिए वो ज्यादा एक्सपेक्टेशन रखकर नहीं चल रही थी। लेकिन जब वो उस घर के पास पहुंची तब उस घर को देखकर उसकी आंखें जो थी वो एकदम चकाचौंध हो गई, क्योंकि वो जो घर था वो बहुत ही ज्यादा महंगा था। एक पल के लिए तो अमांडा को यकीन नहीं हुआ कि आखिर यही घर है जो उसे इतने कम पैसों में मिल रहा है। उसने डीलर से पूछा, जरा आप मुझे एक बात बताइए, क्या यही घर मिलेगा मुझे? आपको पता है ना मेरा बजट सिर्फ दस हजार डॉलर्स का ही है। जिसके जवाब में उस प्रॉपर्टी डीलर ने कहा, हाँ हाँ आप बिल्कुल बेफिक्रे रहिए, जितना आप बता रही हैं उतने में ही ये आपको मिल जाएगा, दस हजार डॉलर्स में। उसके बाद अमांडा को थोड़ा अजीब लगा कि आखिर इतना बड़ा सुंदर घर उसे इतने कम पैसों में क्यों मिल रहा है। जिसके बाद उस प्रॉपर्टी डीलर ने कहा, अरे आप घबराइए मत, ये घर एकदम नॉर्मल है, आप कुछ उल्टा सीधा मत सोचिएगा, ये घर अच्छा है, आप रहिए इसमें। अगर आपको कोई प्रॉब्लम होगी तो मैं बैठा हूं ना, आप मेरे पास आ जाइएगा, समझिए आप। लेकिन आपको कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। अमांडा ने पूछा, दिक्कतें? कैसी दिक्कतें? उस प्रॉपर्टी डीलर ने बताया, अरे कोई खास दिक्कतें नहीं है, बस दिक्कतें इतनी है कि इस घर में 24 घंटे पानी नहीं आता। आपको सिर्फ 2 घंटे रोज पानी भरने के लिए मिलेगा और साथ ही साथ आप यहाँ की हालत देख सकती है, यहाँ की कनेक्टिविटी जो है वो काफ़ी ख़राब है, आपको रोज़ इस इलाके में आना जाना पड़ेगा और ये इलाका बहुत सुनसान रहता है। अमांडा ने आसपास का इलाका देखा तो इलाका बहुत ही ज़्यादा सुनसान था और आसपास सिर्फ जंगली एरिया था। उसके बाद अमांडा ने सोचा कि चलो क्या करना है, इतने कम पैसों में इतना बड़ा घर मिल रहा है तो इतना तो कॉम्प्रोमाइज कर ही सकते हैं। और उसने कहा, ठीक है ठीक है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैंने देख लिया है, थोड़ा कनेक्टिविटी का प्रॉब्लम है बट मैं हैंडल कर लूंगी, तो सारी फॉर्मेलिटीज कर ले। उसके बाद उस प्रॉपर्टी डीलर ने कहा, हाँ क्यों नहीं। उसके बाद सारी जो फॉर्मेलिटीज थी वो पूरी हुई और अमांडा ने सारी पेमेंट कर दी और उस घर को देखकर वो बहुत ही ज्यादा खुश हुई, क्योंकि अब फाइनली वो बड़ा सा घर उसका हो गया था। उसे अभी भी यकीन नहीं हो रहा था कि आखिर इतना बड़ा घर उसने खरीद लिया, लेकिन वो अंदर ही अंदर बहुत ही ज्यादा खुश हो रही थी। उसे ऐसा लग रहा था जैसे वो कोई सपना देख रही है, इसलिए उसने खुद को एक बार चींटी भी काटी और उसे जब दर्द हुआ तब उस दर्द को महसूस करके वो और भी ज्यादा खुश हुई। और उसके बाद उसने सारा सामान जो था वो धीरे धीरे करके वहां पर उस घर में शिफ्ट करना शुरू कर दिया। उसने अंदर से पूरा घर देखा तो वो बहुत ही ज्यादा खुश हुई। घर बहुत ही ज्यादा सुंदर था। जैसा कि उस प्रॉपर्टी डीलर ने बताया था कि घर अंदर और बाहर दोनों से बहुत ही ज्यादा खूबसूरत है।
बस प्रॉब्लम यही थी कि वो घर कुछ ज्यादा ही बड़ा था और अमांडा रहने वाली अकेली थी, इसलिए उसे कभी-कभी थोड़ा सा अजीब लगता था और एक डर भी लगता था। लेकिन उसे पता था कि धीरे-धीरे उसे आदत हो जाएगी, इसलिए उस घर में वो अच्छी तरह से शिफ्ट हो गई और रहने लगी। अब उसे अपने आगे का जो जीवन था वो एकदम अच्छा नजर आ रहा था। उसे पूरा यकीन हो गया था कि अब उसके पास जॉब है, उसके पास घर है, अब उसे किसी की जरूरत नहीं है। अब वो अपने आगे की जिंदगी एक नए सिरे से शुरू करके अच्छे से जिएगी। और यही बातें सोच सोच कर अमांडा बहुत ही ज्यादा खुश हो रही थी। लेकिन कहते हैं ना, इंसान को अपनी खुशियों पर ज्यादा खुश नहीं होना चाहिए, क्योंकि कभी-कभार ऐसा होता है कि हमारी खुशियों को हमारी खुद की नजर लग जाती है। एक शाम बहुत ही ज्यादा मौसम खराब था, आसमान में बिजली चमक रही थी और बारिश बहुत तेज हो रही थी। अमांडा घर में बैठी हुई थी और टीवी देख रही थी और अपना क्वालिटी टाइम स्पेंड कर रही थी। तभी अचानक से उसके घर को किसी ने बहुत जोर से खटखटाया और अमांडा जो थी वो बहुत ही ज्यादा घबरा गई। अमांडा ने आवाज लगाई, कौन है? बाहर से एक लड़की की आवाज आई और उस लड़की ने कहा, मेरी मदद करो, मेरी मदद करो, मेरे पीछे मेरे पीछे एक साइको किलर पड़ा है, मेरी मदद करो। जब अमांडा ने ये बात सुनी तब वो दरवाजे के पास गई। उसने की होल से झांक कर देखा तो एक लड़की पूरी भीगी हुई काफी परेशान लग रही थी। उस परेशान लड़की को देखकर अमांडा ने दरवाजे को खोला और दरवाजे को खोलते ही वो लड़की घर के अंदर आ गई और उसने कहा, मुझे बचा लो, मुझे बचा लो, मुझे बचा लो, मेरे पीछे एक आदमी पड़ा है जो दिखने में बहुत ही ज्यादा डरावना है, वो मुझे मार देगा। उसने उसने और भी ज्यादा लोगों को मारा है और और वो अब मुझे मारेगा। ये सारी बातें सुनकर अमांडा ने कहा, देखो सबसे पहले तो तुम शांत हो जाओ, तुम्हें कोई नहीं मारेगा, समझी तुम? अब तुम मेरे घर में आ गई हो, अब तुम बिल्कुल सेफ फील करो, समझी तुम? अगर वो यहां पर आएगा तब मैं पुलिस को कॉल करूंगी। अमांडा ने उस लड़की को शांत करवाया और अमांडा ने कहा, देखो अब तुम यहां पर बैठो, मैं तुम्हारे लिए कपड़े लेकर आती हूँ और अपने आप को सबसे पहले सुखा लो, उसके बाद मैं तुम्हें गर्मा गर्म कॉफ़ी देती हूँ, तुम्हें पीकर अच्छा लगेगा। और ये कहकर अमांडा जो थी वो कमरे में गई, वो अपने कुछ कपड़े लेकर आई और उसने अपने कपड़े उस लड़की को दिए। उसके बाद वो किचन में गई और फटाफट कॉफ़ी बनाकर लाई। उसने कॉफ़ी उस लड़की को पकड़ाई। उस लड़की ने कॉफ़ी पी ही थी तभी अचानक से घर का दरवाज़ा कोई पीटने लगा और वो लड़की बहुत ही ज़्यादा डर गई। अमांडा ने फिर से आवाज़ लगाई, कौन है, कौन आया है? और उसके बाद बाहर से आवाज़ आई,
क्या कोई यहाँ पर लड़की आई है?
इस आवाज को सुनकर अमांडा भी बहुत ज्यादा घबरा गई और उसने कहा, नहीं, कोई लड़की नहीं आई है, तुम चले जाओ यहां से। उसके बाद बाहर से फिर से आवाज आई।
ठीक है, मैं जाता हूँ, लेकिन याद रखना अगर तुम झूठ बोल रही होगी तो अच्छा नहीं होगा।
उस लड़की ने घबराई हुई आवाज में कहा, देखा देखा कितना ज्यादा डरावना है ये, इसने मेरी आंखों के सामने तीन चार लोगों को मार दिया और मैंने वो सब देख लिया, तब से वो मेरे पीछे पड़ा है और वो मुझे भी मार देगा। प्लीज मुझे बचा लो, प्लीज मैं मरना नहीं चाहती, प्लीज मुझे बचा लो। अमांडा को समझ आ गया कि मामला बहुत ही ज्यादा सीरियस है, इसलिए उसने अपना फोन उठाया और तुरंत पुलिस स्टेशन में कॉल किया। जैसे ही उसने पुलिस स्टेशन में कॉल किया तो तुरंत एक पुलिस ऑफिसर ने उसका कॉल पिकअप किया और अमांडा ने कहा, hello hello police station, actually मुझे आपकी एक हेल्प चाहिए। अभी मेरे पास एक लड़की भागती हुई आई है, वो कह रही है कि उसके पीछे एक साइको किलर पड़ा हुआ है और वो बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। मैं आपको अपना एड्रेस बताती हूँ, प्लीज आप यहाँ पर आ जाइए। उसके बाद सामने से आवाज आई, जी जरूर, आप मुझे अपना एड्रेस बताइए। अमांडा ने अपने घर का एड्रेस बताया। उसके बाद उस पुलिस वाले ने कहा, आप घबराइए मत, हमारा एक पुलिस ऑफिसर आपके ही इलाके में पेट्रोलिंग कर रहा है, हम अभी उसे इन्फॉर्म कर देते हैं और वो जितना जल्दी हो सकेगा आपके घर पहुंच जाएगा। आप बिल्कुल भी घबराइएगा मत और अपने घर के दरवाजों को बंद रखिएगा, समझिए आप। उसके बाद अमांडा ने कहा, जी जी बिल्कुल। अमांडा ने कॉल को कट किया। उसके बाद उसने उस लड़की को देखा तो वो पूरा ऊपर से नीचे तक पसीने से भीगी हुई थी। और एक बार फिर से अमांडा ने उसे शांत करते हुए कहा, देखो तुम सबसे पहले अपना नाम बताओ, तुम अपना नाम बताओ और शांत हो जाओ। मैंने मैंने पुलिस स्टेशन में कॉल किया ना, उन्होंने कहा कि यहीं आसपास एक पुलिस ऑफिसर है और वो हमारी मदद करने के लिए अभी आ रहा है, तो तुम्हें घबराने की जरूरत नहीं है। उसके बाद उस लड़की ने कहा, मेरा नाम स्टेसी है और और मुझे बस बचा लो, मैं, मैं, मैं मरना नहीं चाहती, मुझे बचा लो। वो आदमी बहुत ही ज्यादा खतरनाक है, उसके पास एक बहुत ही भयानक कुल्हाड़ी है और उसी कुल्हाड़ी से उसने मेरे सामने चार लोगों को मार दिया, मुझे बचा लो। उस लड़की की जो मानसिक हालत थी वो धीरे धीरे बिगड़ती जा रही थी, जिससे साफ पता चल रहा था कि उसने बहुत ही ज्यादा भयानक चीजों को देखा है। अमांडा ने स्टेसी का मन बहलाने के लिए इधर उधर की बातें करना शुरू कर दिया और तकरीबन पांच मिनट बाद उसके घर का दरवाजा फिर से किसी ने खटखटाया। अमांडा ने वहीं बैठे बैठे आवाज लगाई, जी कौन है, अपना नाम बताओ। और उसके बाद बाहर से आवाज आई, जी मैं इंस्पेक्टर जॉर्ज बोल रहा हूँ और मुझे पुलिस स्टेशन से इंफॉर्मेशन मिली है कि इस घर के आसपास कोई साइको किलर घूम रहा है और यहाँ पर एक लड़की है जिसे जान का खतरा है, तो उसी सिलसिले में मैं यहाँ पर आया हूँ, आप दरवाज़ा खोलिए।
अमांडा ने गहरी सांस ली और उसके बाद वो दरवाजे के पास धीरे धीरे चलती हुई आई। उसने की होल से झाँक कर देखा, तब उसकी जान में जान आई, क्योंकि बाहर सच में पुलिस वाला ही था। उस पुलिस वाले को देखकर उसने दरवाजे को खोला और वह पुलिस वाला घर के अंदर आया। उसने पूछा, तो बताइए, वो साइको किलर दिखता कैसा था और वो गया कहाँ पर? वो बहुत ही ज़्यादा अजीब और डरावना दिखता है। उसका शरीर बहुत ही ज़्यादा पतला है और और उसे देखकर एकदम घिन सी आती है। उस पुलिस वाले ने जब ये सब सुना तब उसने कहा, सबसे पहले तो आप शांत हो जाइए, आप अपने दिमाग को शांत करिए। वो तो मैं भी समझता हूँ कि कोई भी साइको किलर अच्छा नहीं दिखता, लेकिन अगर आप लॉजिकली उसका होलिया बताएंगे तभी मैं कुछ कर पाऊंगा। और आप घबराइए मत, सबसे पहले मैं आ गया हूं ना, अब आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। अमांडा ने स्टेसी के कंधे पर हाथ रखा और अमांडा ने कहा, सुनो, तुम्हें कमज़ोर पड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, समझी तुम? मैं हूं ना यहाँ पर, मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम्हें कुछ भी नहीं होने दूंगी। तुम उस आदमी का बस होलिया बताओ कि आखिर वो दिखता कैसा है। स्टेसी ने घबराई हुई आवाज में कहा, वो वो बहुत बहुत ज़्यादा डरावना और भयानक दिखता है। उसकी हाइट बहुत लंबी है। वो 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 वैसा दिखता है। और ये कहकर उस लड़की ने जोर से चिल्लाया और वो वहीं बेहोश हो गई। उस पुलिस वाले ने जब खिड़की पर देखा तो वो जो आदमी था वो अपने हाथों में कुल्हाड़ी लिए वहीं खिड़की पर खड़ा था और उसके चेहरे पर एक डरावनी सी मुस्कुराहट थी। उस आदमी को देखकर उस पुलिस इंस्पेक्टर ने अपनी बंदूक निकाली और उस पुलिस इंस्पेक्टर ने कहा, जितना जल्दी हो सके अपने हाथों को आसमान में उठाओ और इस हथियार को फेंक दो, वरना मेरी गोली सीधा तुम्हारी छाती को चीरती हुई निकलेगी। अमांडा ने स्टेसी को संभाला। वो स्टेसी को घसीटती हुई जैसे तैसे अंदर ले गई और वह पुलिस इंस्पेक्टर एकदम चौकन्ना था, क्योंकि उसे भी पता था कि कभी भी कुछ भी हो सकता है। उस पुलिस इंस्पेक्टर का जो गन पॉइंट था वो उस सीरियल किलर की तरफ था और वो सीरियल किलर बिल्कुल भी हिल डुल नहीं रहा था। समय पाते ही उस पुलिस इंस्पेक्टर ने पुलिस स्टेशन में कॉल किया और उस पुलिस इंस्पेक्टर ने कहा, हेलो, मैं बोल रहा हूँ इंस्पेक्टर जॉर्ज, जितना जल्दी हो सके ये जो रिसेंट केस चल रहा है सीरियल किलर वाला, तुरंत उस लोकेशन पर पहुंचो, समझे? और उसके बाद ये कहकर जॉर्ज ने कॉल को रख दिया और उसे पता था कि पांच मिनट में ही उसके साथी ऑफिसर वहां पर आ जाएंगे, इसलिए उसे पांच मिनट तक उस साइको किलर को संभाल कर रखना है।
तभी उस आदमी के चेहरे पर एक मुस्कुराहट आई और उसने अपनी कुल्हाड़ी से उस दरवाजे पर वार करना शुरू किया और दरवाजे की काफ़ी बुरी हालत कर दी। तकरीबन पंद्रह बीस वार करने के बाद वो दरवाजे को तोड़ने में कामयाब रहा और वो कुल्हाड़ी लेकर घर के अंदर घुस गया। उसके चेहरे की डरावनी मुस्कुराहट देखकर वो पुलिस इंस्पेक्टर भी एक बार के लिए डर गया और उसने तुरंत उस आदमी पर गोलियाँ चलानी शुरू कर दी। अपने आप को बचाने के लिए वो साइको किलर एक सोफे के पीछे छुप गया और उसने वहीं से छुप कर ही अपने हाथ की जो कुल्हाड़ी थी, उसे उस पुलिस इंस्पेक्टर की तरफ़ फेंका और वो पुलिस इंस्पेक्टर थोड़ा सा घबरा गया और उसके हाथ से वो जो बंदूक थी वो नीचे गिर गई। और मौके का फ़ायदा उठाकर उस सीरियल किलर ने पुलिस इंस्पेक्टर पर हमला कर दिया और उनके बीच हाथापाई शुरू हो गई। और स्टेसी और अमांडा जो थे, वो अपने आप को कमरे में लॉक करके ऊपर वाले से यही प्रार्थना कर रहे थे कि सब कुछ जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए और वो साइको किलर या तो मारा जाए या तो पकड़ा जाए। हाथापाई के दौरान उस पुलिस इंस्पेक्टर को काफ़ी चोट आई, लेकिन वो पूरी कोशिश कर रहा था उस साइको किलर को मारने की, लेकिन चाहकर भी वो साइको किलर को नहीं मार पाया। उसके बाद न जाने कहाँ से उसके हाथ में, उस साइको किलर के हाथ में वो जो कुल्हाड़ी थी वो आ गई और वो उस कुल्हाड़ी से उस पुलिस इंस्पेक्टर के दो टुकड़े करने ही वाला था, तभी अचानक से पीछे से बाकी के जो पुलिस ऑफिसर्स थे वो पहुँच गए। उन्होंने फायरिंग शुरू कर दी और उस फायरिंग से बचते हुए वो जो सीरियल किलर था वो वहाँ से भाग निकला। जितने भी पुलिस ऑफिसर्स वहाँ पर आए उन्होंने उस जॉर्ज को संभाला और जॉर्ज ने कहा, जितना जल्दी हो सके उस साइको किलर को पकड़ो। अगर वो ऐसे ही खुला घूमता रहा, न जाने कितने लोगों को मारेगा। मुझे छोड़ो, मैं ठीक हूँ, लेकिन उसे पकड़ो। और ये सुनते ही वो जितने भी पुलिस ऑफिसर्स थे, वो सभी उस सीरियल किलर के पीछे भागने लगे। और वो सीरियल किलर कहीं भागता भागता गायब हो गया और वो जितने भी पुलिस ऑफिसर्स थे, वो सभी उसके पीछे चले गए। उसके बाद जॉर्ज ने आवाज़ लगाई, तुम दोनों बाहर आ जाओ, मामला एकदम सुरक्षित है। उसके बाद अमांडा और स्टेसी दोनों घबराती हुई बाहर आई। उन्होंने जब घर की हालत, जब उन्होंने घर की हालत देखी तो वो भी बहुत ही ज़्यादा डर गई, क्योंकि घर पूरा उथल पुथल मचा हुआ था, सामान टूटा हुआ था और उस पुलिस इंस्पेक्टर को काफ़ी चोट भी आई थी। अमांडा ने तुरंत फ़र्स्ट एड बॉक्स लाकर उस पुलिस इंस्पेक्टर का इलाज शुरू कर दिया।
अमांडा उस पुलिस ऑफिसर को संभाल ही रही थी, तभी अचानक से स्टेसी जो थी वो पागलों की तरह भागती हुई घर से बाहर निकल गई और ना जाने कहाँ चली गई। स्टेसी को ऐसे भागता हुआ देखकर अमांडा काफी घबरा गई और उसने कहा, ये स्टेसी कहाँ जा रही है? उस उस डायरेक्शन में तो वो साइको किलर गया है ना? और उसके बाद उस पुलिस वाले ने हाँ में सर हिलाया और उसने कहा, तुम चिंता मत करो, मैं मैं देख कर आता हूँ। इंस्पेक्टर जॉर्ज भी उस लड़की के पीछे पीछे भाग निकला और अमांडा वहां अकेली रह गई। उसे स्टेसी की काफी फिक्र हो रही थी और आखिर में अमांडा पूरे घर में अकेली हो गई और उसे काफी डर लग रहा था और उसे स्टेसी की काफी चिंता भी सता रही थी, इसलिए वो स्टेसी का पीछा करने के लिए घर से बाहर निकल गई। जब अमांडा घर से बाहर निकली तो उसने देखा कि दूर एक जंगल के पास स्टेसी जो थी वो खड़ी थी और वो अपने हाथों से अमांडा को अपने पास बुलाने का इशारा कर रही थी। अमांडा ने तुरंत उस तरफ दौड़ लगा दी और वो भागते भागते स्टेसी के पास पहुंची और उसने स्टेसी से कहा, तुम तुम पागल हो क्या? तुम ऐसे भागती हुई कहाँ निकल गई? हाँ, और वो और वो पुलिस वाले कहाँ हैं? और उसके बाद स्टेसी ने कहा स्टेसी ने कहा, एक बहुत ही बड़ी गड़बड़ हो गई है। वो सभी पुलिस वाले और वो साइको किलर आमने सामने हो गए और कुछ भी हो सकता है। चलो हम उन पुलिस वालों की मदद करेंगे ताकि वो उस साइको किलर को आसानी से मार दे। हमें भी कुछ करना चाहिए। वो अकेले पता नहीं उसका सामना कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। अमांडा ने कहा, हमें कोई जरूरत नहीं है वहां जाने की, समझी तुम? वहां जाना एकदम बेकार है। वो पुलिस वाले हैं, वो अच्छी तरह से ट्रेंड है, समझी तुम? इसलिए घबराओ मत। लेकिन स्टेसी ने एक भी बात नहीं सुनी और वो अमांडा को लेकर जंगल के अंदर घुस गई। अमांडा ने काफी मना किया, लेकिन स्टेसी जो थी वो मान ही नहीं रही थी। वो अमांडा का हाथ पकड़कर उसे जंगल में खींचे ले जा रही थी और तभी जंगल के बीचों बीच अमांडा ने देखा कि वहां सारे पुलिस वाले खड़े थे और दूसरी तरफ वही साइको किलर अपने हाथ में कुल्हाड़ी लिए हंसता हुआ खड़ा था। ऑफिसर जॉर्ज ने कहा, सुनो मेरी बात, अपने आप को कानून के हवाले कर दो, वरना अच्छा नहीं होगा, समझे तुम? वो साइको किलर ने इस बात का कोई जवाब नहीं दिया और वो स्टेसी की तरफ देखने लगा। वो स्टेसी की तरफ देखकर हंसने लगा। उस साइको किलर को ऐसे हंसता हुआ देखकर वो पुलिस वाले भी हैरान थे और अमांडा तो हैरान थी ही। उसके बाद उन पुलिस वालों ने कहा, क्या तुझे अपनी जिंदगी से प्यार नहीं है? अगर है तो इस कुल्हाड़ी को तुरंत जमीन पर फेंक दे, वरना मैं तुझे गोलियों से छलनी कर दूंगा, समझा तू? ये सब बोलने के बाद भी वो जो साइको किलर था, वो टस से मस नहीं हुआ। उसने उस कुल्हाड़ी को नहीं फेंका और वो वहीं पर ढीठों की तरह खड़ा रहा और स्टेसी को देखकर हंसता रहा और तभी स्टेसी ने पागलों की तरह हंसना चालू कर दिया और उसके बाद उस साइको किलर ने कहा,
तुम लोगों को बेवकूफ़ बनाना कितना ज़्यादा आसान है। मुझे बहुत ही ज़्यादा भूख लग रही थी और मेरा मन था कि मैं ढेर सारे इंसानों का मांस खाऊं, लेकिन इस वक्त यहाँ पर कोई आता जाता नहीं है और पास वाले घर में ये मोहतरमा शिफ्ट हुई है, लेकिन इस अकेली को खाकर मेरा पेट नहीं भरता, इसलिए मैंने और स्टेसी ने प्लान बनाया कि हम पुलिस वालों को यहीं बुलाएँगे और साथ ही साथ अमांडा को भी खा लेंगे।
ये कहकर वो साइको किलर हंसने लगा और हर कोई स्टेसी की तरफ़ देखने लगा। तभी स्टेसी ने अपनी गर्दन खुद ही तोड़ दी और धीरे धीरे वो पागल होने लगी। उसके शरीर में एक अजीब से बदलाव होने लगी और उसका शरीर देखते देखते बहुत ही ज़्यादा पतला हो गया और उसने अपने मुँह से एक आवाज़ निकाली और वो आवाज़ थी एक आदमखोर वेंडिगो की, यानी कि स्टेसी सिर्फ़ चाल चल रही थी। ये जो कुछ भी था उसका अमांडा से मदद मांगना और पुलिस वालों को घर पे बुलाना और भागते हुए जंगल में आना, ये सब एक चाल का हिस्सा था। और ये सारी चाल ना ही पुलिस वाले समझ पाए, ना ही अमांडा। और वो साइको किलर भी ये सब देखकर हंसने लगा और उसने भी अपना असली रूप लिया। उसका शरीर भी बहुत ही ज़्यादा पतला हो गया और उसके मुँह से एकदम खून टपकने लगा, लार की तरह। इंस्पेक्टर जॉर्ज ने कहा, सभी पुलिस वालों ने उन दोनों के ऊपर गोलियाँ चलानी शुरू कर दी, लेकिन उन्हें पता नहीं था कि उन्होंने वहाँ जाकर ही सबसे बड़ी गलती करी, क्योंकि गोलियों का असर तो ना ही उस आदमखोर वेंडिगो पर होने वाला था, ना ही उस आदमखोर स्टेसी पर। उन दोनों आदमखोरों ने पागलों की तरह सभी पुलिस वालों पर अमांडा पर हमला कर दिया और वो पुलिस वाले सिर्फ़ गोलियाँ चलाते रह गए और उनके पास कोई रास्ता नहीं था अपने आप को बचाने का। कई सारे वहाँ से भाग निकले और कई सारे वहीं पर लड़ने की कोशिश करते रहे, लेकिन नाकामयाब होकर उन्होंने अपनी जान को गंवा दिया और जो भागने की कोशिश कर रहे थे उन्हें उन आदमखोरों ने पकड़ लिया और उन्हें भी मार दिया।
धीरे धीरे वहां पर अमांडा और पुलिस वालों की जो लाशें थी वो एकदम ढेर की तरह बन गई और स्टेसी और वो आदमखोर सीरियल किलर जो असल में वेंडिगोस थे, उन्होंने सभी लाशों को देखकर हंसना शुरू किया, क्योंकि उन्हें पता था कि उनके पास अब कई दिनों का खाना आ गया है। एक बेहद ही काली अंधेरी रात, और उस रात में आप एक सड़क के सामने खड़े हो जिस सड़क पर आपको सिर्फ काला अंधेरा नजर आ रहा हो और नजर आ रहा हो उसके अगल बगल का डरावना जंगल। उस जंगल से अजीब अजीब जानवरों की आवाजें आ रही हो और आपकी मंजिल उस सड़क के उस पार हो और आपके पास उस सड़क को पार करने के अलावा कोई दूसरा रास्ता ना हो, तब आप क्या करेंगे? हो सकता है आप में से कई लोग इस हालात को अपने दिमाग में सोचकर ही डर गए हों, लेकिन मेरा यकीन मानिए, मैं इन हालातों में फंसा हुआ था। जैसे आप लोग इन हालातों को सोचकर ही डर रहे थे, मैं आपसे कई गुना ज्यादा इन हालातों का सामना करके डर रहा था। यह बात तब की है जब मैं कॉलेज में पढ़ा करता था। मेरी फैमिली बहुत ही ज्यादा गरीब थी और मैं अपनी फैमिली की गरीबी को खत्म करना चाहता था। उसके लिए एजुकेशन बहुत ही ज्यादा जरूरी थी। इसलिए रात के वक्त मैं एक पिज्जा शॉप पर डिलीवरी बॉय की जॉब किया करता था और उसी से अपने पढ़ाई के सारे खर्चों को पूरा करता था। वो जॉब मेरे लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी थी, क्योंकि अगर मैं वो जॉब नहीं करता तो मेरी पढ़ाई नहीं हो पाती और मैं हमेशा के लिए गरीब रह जाता। लेकिन कहते हैं ना, कभी-कभी जिंदगी में ऐसे हालात बन जाते हैं जब आपको सबसे ज्यादा हिम्मत दिखानी पड़ती है। आज भी मुझे याद है, मेरी लड़ाई हो गई थी मेरे बॉस से, क्योंकि कुछ ऑर्डर्स मैं लेट दे चुका था और मेरी कोई गलती नहीं थी। मेरे पास जो गाड़ी थी, खैर उसे गाड़ी बोलना ही बेकार है, मेरे पास एक स्कूटर है जो अभी भी मेरे पास रखा हुआ है, but as a show piece. वो स्कूटर बहुत ही ज्यादा पुराना है। एक्चुअली वो स्कूटर मेरे पिताजी ने खरीदा था। उसके बाद जब वो बूढ़े हो गए तब वो चला नहीं पाते थे और उसके बाद जब वो स्कूटर खाली पड़ा रहता था तो मैंने सोचा क्यों ना इसी के ऊपर पिज़्ज़ा डिलीवरी करी जाए और कुछ पैसे कमाए जाए। मेरे पास नई गाड़ी लेने के लिए पैसे नहीं थे, इसलिए मैं वही पापा का पुराना धुराना स्कूटर लेकर निकल पड़ता था पिज़्ज़ा डिलीवर करने के लिए और कई बार लेट हो जाता था क्योंकि वो स्कूटर कभी भी रात में बंद हो जाता था कहीं पर भी।
इसलिए दो चार ऑर्डर्स मैंने उस रात लेट पहुंचाए थे। मेरी मालिक से बहस भी हो गई। मेरा मालिक कह रहा था कि तुम हमेशा पिज्ज़ा लेट डिलीवर करते हो, लेकिन अब आप सभी समझ ही सकते हैं, मालिक कभी भी एम्प्लॉय की मजबूरी नहीं समझता। वही हाल मेरा भी था। मेरे मालिक ने भी मेरी मजबूरी नहीं समझी। उसने ये नहीं देखा कि ये बेचारा अपनी पढ़ाई का खर्चा निकालने के लिए इस स्कूटर पर कितनी मेहनत कर रहा है और ये स्कूटर हर वक्त खराब हो जाता है। तकरीबन तीस मिनट मेरी और मेरे बॉस की बहस चली और उसके बाद उन्होंने मुझसे कहा, ये लो, दो डिलीवरीज और हैं, इन्हें जल्दी जल्दी करके आओ और इस बार लेट नहीं होना चाहिए। मैं भी बहुत ही ज़्यादा गुस्से में था, लेकिन अब जॉब तो करनी ही है, इसलिए मैंने भी पिज्ज़ा उठाए और अपने स्कूटर पर बैठ गया। मैंने स्कूटर को स्टार्ट किया और जो एड्रेस था उसे फॉलो करता हुआ आगे बढ़ने लगा। रात का समय होता था, इसलिए सड़कें खाली होती थी। इसलिए जब भी सड़क खाली हो तो उसके ऊपर स्कूटर चलाने में बड़ा मजा आता था, लेकिन साथ ही साथ डर भी लगता था कि कहीं स्कूटर बंद ना हो जाए। लेकिन फिर भी मैं ये खतरा उठाता था। मुझे आज भी अच्छे से याद है, मैं उस स्कूटर को चलाते हुए डिलीवरी लोकेशन पर पहुंच रहा था और अपने मालिक को उल्टा सीधा बोल रहा था कि आखिर कैसा इंसान है, इसे मेरी मजबूरी समझ नहीं आती और हमेशा मुझ पर चिल्लाता रहता है। और यही सब बोलता हुआ मैं एक ऐसे इलाके में पहुंच गया जहां बहुत ही ज्यादा सुनसान एरिया था। अचानक से मुझे ऐसा लगा जैसे पूरी दुनिया से लोग गायब ही हो गए हैं। तकरीबन दो किलोमीटर दूर तक मुझे एक भी इंसान नजर नहीं आया और मैं काफी ज्यादा हैरान हो गया कि आखिर मैं ये कहां पर आ गया। लेकिन फिर भी मैंने ज्यादा कुछ नहीं सोचा, क्योंकि मुझे जल्द से जल्द पिज्जा को डिलीवर करना था और अगर पिज्जा डिलीवर नहीं होता तो आप सभी समझ ही सकते हैं कि मेरा बॉस मुझसे कितना ज्यादा कलेश करता। इसलिए मैं बस फुर्ती के साथ स्कूटर को चला रहा था। तभी अचानक से ऐसा कुछ हुआ जिसके बारे में मैं आज भी सोचता हूं तो बहुत ही ज्यादा डर जाता हूं। मेरा स्कूटर ऐसी जगह रुक गया जिस जगह को देखकर ही मेरे पैर कांपने लगे। मेरा स्कूटर एक सड़क के सामने रुक गया और वो सड़क एकदम सीधी जा रही थी कई किलोमीटर दूर तक, और उस सड़क के अगल बगल था एक भयानक सा जंगल और उस जंगल में से उल्लू की और न जाने कितनी अजीब अजीब चीजों की आवाजें आ रही थी। उन आवाजों को सुनकर मेरी हालत खराब हो रही थी। उस माहौल को देखकर ही मैं ऊपर से नीचे तक एकदम कांप सा गया। मेरी टांगें कांपने लगी और मैंने तुरंत स्कूटर को वापस शुरू करने की कोशिश करी, क्योंकि मैं जल्द से जल्द वहां से निकलना चाहता था।
उस जंगल से निकल रही आवाजें मुझे और भी ज्यादा डरा रही थी और मैं पूरा पसीने से लथपथ हो गया था। मैंने कई बार अपने स्कूटर को किक मारी और स्टार्ट करने की कोशिश करी, लेकिन मेरा स्कूटर स्टार्ट होने का नाम ही नहीं ले रहा था। पहली बार मैं जिंदगी में इतना ज्यादा डरा था। उस जंगल से उल्लू की और न जाने कैसे कैसे जानवरों की आवाज आ रही थी। तभी अचानक से मैंने एक आवाज और सुनी और वो आवाज किसी जानवर की नहीं थी, वो आवाज थी एक कार की। और उस कार में एक लड़का बैठा हुआ था जो लगभग मेरी उम्र का ही था। वो काफी तेजी से कार को चला रहा था। तभी अचानक से उसने कार मेरे स्कूटर के सामने लाकर खड़ी कर दी और उसने कार का शीशा नीचे किया। जब मैंने उस कार वाले को देखा तब मुझे लगा कि ये अब मेरी मदद करेगा, इसलिए मैं भी खुशी खुशी उस कार के पास गया। मैंने उससे कहा, अरे भाई, मेरा स्कूटर खराब हो गया है, क्या तुम मेरी हेल्प कर सकते हो? प्लीज मुझे थोड़ा आगे तक छोड़ दो ताकि मैं अपना ये पिज्जा डिलीवर कर सकूं, वरना मेरा बॉस बहुत लड़ाई करेगा। मुझे लगा अगर मैं अपनी सिचुएशन उस आदमी से बताऊंगा तब वो मेरी हेल्प करेगा, लेकिन कहते हैं ना, हर कोई एक जैसा नहीं होता, कुछ कुछ बुरे भी लोग होते हैं और वो उन्हीं बुरे लोगों में से निकला। उसने मुझे गाली देते हुए कहा, अबे वो दो कोड़ी के डिलीवरी बॉय, पहले तो अपना ये जो हाथ है ना, ये मेरी कार से दूर कर, बहुत ही ज्यादा महंगी कार है, समझा तू, ब्रांड न्यू है, लाखों डॉलर्स की है, चल हाथ हटा अपना। जब ये बात मैंने सुनी तब मुझे बहुत ही ज्यादा गुस्सा आया और मैं अपना पिज्जा वापस अपने स्कूटर के पास लेकर आया और मैंने अपने स्कूटर पर पिज्जा को रखा और वापस अपने स्कूटर को स्टार्ट करने लगा। उसके बाद मैंने तीन चार बार किक से उस स्कूटर को स्टार्ट करने की कोशिश करी, लेकिन वो स्कूटर स्टार्ट नहीं हुआ। मुझे ऐसे परेशान होता हुआ देखकर वो जो कार में बैठा हुआ लड़का था वो हंसने लगा और उसने हंसते हुए मुझसे बोला, अबे ओ डिलीवरी बॉय, चल अपने इस खटारा को बाद में शुरू करियो, पहले मुझे ये बता कि यहां का सबसे महंगा क्लब कहां पर है। मैंने सुना है कि यहीं कहीं आसपास है, मुझे उस क्लब का रास्ता बता। जब मैंने ये बात सुनी तब मैं भी बहुत ही ज्यादा गुस्से में था, इसलिए मैंने उससे कहा, मैं तेरे बाप का नौकर नहीं हूं, समझा? जिससे पूछना होगा पूछ लियो, बहुत पैसों का घमंड है ना, चल निकल यहां से।
और ये मेरी गलती थी, क्योंकि मुझे पता होना चाहिए था कि अगर कोई ऐसा लड़का क्लबों में जाने वाला, गुंडे जैसा दिखने वाला है तो उसे फालतू नहीं बोलना चाहिए। लेकिन क्या करे, गलती तो हो गई गुस्से में। उस लड़के ने एक गन निकाली और मेरी तरफ पॉइंट करके उसने बोला, बोल क्या बोल रहा था। अब जब मैंने गन को देखा तब मेरी हालत और भी ज्यादा खराब हो गई, क्योंकि मुझे मरने से डर नहीं लगता था, लेकिन अगर मैं मर गया तो मेरी फैमिली का क्या होगा, ये सोचकर बहुत डर लगता था। इसलिए मैंने अपने हाथ ऊपर कर लिए और जैसे तैसे मैंने अपने ईगो को साइड करके उससे माफी मांगी, क्योंकि मेरे आंखों के सामने सिर्फ मेरे परिवार का चेहरा आने लगा। और मेरे जैसे न जाने कितने ही लोग होते हैं इस दुनिया में जो कभी भी लड़ाई झगड़ा नहीं करते और सिर्फ अत्याचार सहते रहते हैं। उन्हें कोई भी गाली दे देता है, कोई भी मार देता है, लेकिन वो उल्टा हाथ छोड़ने से पहले सोचते हैं अपने परिवार के बारे में कि आखिर अगर वो मारपीट करके जेल चले गए या मारपीट में उन्हें कुछ हो गया तब उनके परिवार का क्या होगा। और यही सब सोचकर मेरे जैसे कितने न जाने लोग बस मारपीट सहते रहते हैं। और उस वक्त भी मैंने माफी मांगी, गलत ना होकर भी। और जब मैंने उससे माफी मांगी तब वो लड़का फिर से हंसने लगा और उसने मुझसे कहा, चल ठीक है, तुझे मैं जिंदा छोड़कर तुझे भीख देता हूं। अब मुझे बता वो क्लब कहां पर है। मुझे उस क्लब के बारे में पता था क्योंकि हमारे शहर में एक बहुत बड़ा क्लब था जहां पर ऐसे ही बिगड़ैल लड़के रात के वक्त जाते थे। मैंने उसे बताया, आप यहां से सीधे चले जाइए और ये सड़क खत्म होगी कई किलोमीटर आगे, उसके बाद आप सीधे हाथ पर मुड़ना और वहां से किसी से भी पूछ लेना, वो आपको रास्ता बता देगा। उस लड़के ने मुझे देखते हुए हंसा और उसने मुझसे कहा, चल ठीक है, माफ किया तुझे। लेकिन तभी अचानक से उसने एक फायर किया और गोली सीधा मेरे स्कूटर के टायर पर मारी, जिसकी वजह से मेरे स्कूटर का टायर फट गया और वो वहां से अपनी कार लेकर तुरंत निकल गया। उसके बाद मेरा जो बीपी था वो और भी ज्यादा हाई हो गया कि आखिर अब क्या होगा। मुझे कहीं ना कहीं डर भी लग रहा था कि अब मैं कैसे निकलूंगा उस भयानक माहौल से। और तभी मेरे पॉकेट में रखा हुआ फोन बजने लगा और मैंने फोन देखा तो और किसी का नहीं बल्कि मेरे मालिक का ही था। मैंने कॉल उठाया और सामने से आवाज आई, हेलो ब्रैड, तुमने अभी तक डिलीवरी नहीं करी। यहाँ कस्टमर्स मुझे फोन कर करके परेशान कर रहे हैं। आखिर तुम कब उन्हें पिज्जा डिलीवर करोगे, मुझे ये बताओ।
जब मैंने अपने मालिक को इतने गुस्से में देखा, तब मैंने उनसे कहा, मुझे माफ कर दीजिए, मैं जानता हूं मुझसे बहुत गलतियां हो रही हैं, मैं पिज्जा को सही टाइम पर डिलीवर नहीं कर पा रहा, लेकिन मेरा यकीन मानिए मैं स्कूटर की वजह से परेशान हूं। अभी मेरा स्कूटर जो है वो खराब हो गया है और मैं एक जंगल वाली सड़क के सामने खड़ा हूं, मुझे समझ नहीं आ रहा कि आखिर मैं क्या करूं। जब ये बात मेरे मालिक ने सुनी तब उसने एक ऐसा जवाब दिया जिसे सुनकर मेरा खून खौल गया। उसने मुझसे कहा, तुम सिर्फ बहानेबाजी कर रहे हो, समझे तुम? हकीकत तो यह है कि तुम काम नहीं करना चाहते, बस तुम्हें फ्री की सैलरी चाहिए। देखता हूं तुम्हें सैलरी कौन देता है। पहले ही बता रहा हूं, अगर तुमने ये दो पिज्जा जल्दी से जल्दी डिलीवर नहीं किए तब तुम्हारी नौकरी भी जाएगी और तुम्हारी सैलरी भी। एक रुपया नहीं दूंगा तुम्हें, समझे तुम? अब सब कुछ तुम्हारे हाथ में है। ये कहकर मेरे फोन को उसने कट कर दिया। ये सारी बातें सुनने के बाद मैं अंदर से टूट गया था। इतनी मेहनत करने के बाद भी मैं ऐसे हालातों में फंस गया जहां मैं सिर्फ लाचार था। मेरे एग्जाम्स पास में थे और अगर मैं कॉलेज की फीस जमा नहीं करता तब मुझे एग्जाम्स में बैठने भी नहीं देते। इसलिए मैंने अपने दिल पर पत्थर रखा और अपने अंदर जितनी भी हिम्मत थी सबको इकट्ठा किया। उसके बाद उन दो पिज्जास को लेकर मैं उस सुनसान सड़क पर निकल गया। उस सड़क पर एक एक कदम रखते हुए भी मेरे पैर कांप रहे थे, क्योंकि अगल बगल दोनों साइड जंगल था और उन जंगलों से बहुत भयानक आवाजें आ रही थी। जैसे जैसे मैं कदम रख रहा था मेरे पैर लड़खड़ाने लगे थे और थोड़ा आगे पहुंचते ही मैंने एक रोशनी देखी। वो रोशनी बहुत ज्यादा तेज थी। जब मैं उस रोशनी के पास गया तो मैंने देखा कि एक कार वहां पर खड़ी है और वो वही कार थी जिसमें वो नालायक बदमाश लड़का था जिसने मेरे स्कूटर के टायर को फोड़ दिया था। जब मैंने उस कार को देखा तब ये सोचने लगा कि आखिर ये बदमाश अपनी कार को इस बीच जंगल वाली सड़क पर रोककर क्या कर रहा है। लेकिन फिर भी मुझे थोड़ा बहुत डर लग रहा था क्योंकि उसके पास गन थी। इसलिए मैं अपनी नजरें चुराता हुआ जैसे तैसे छुपता छुपाता हुआ उस कार से दूरी बनाकर वहां से निकल रहा था ताकि वो बदमाश मुझे देख ना पाए। लेकिन तभी मेरी नजर उस कार के अंदर पड़ी तो मैंने देखा कि उस कार में कोई नहीं है, पूरी कार खाली पड़ी हुई है और साथ ही साथ कार का दरवाजा भी अनलॉक है।
ये देखकर मैं बहुत ही ज़्यादा सोच में पड़ गया कि आखिर ये सब हुआ क्या है। तभी मेरे दिमाग में एक आइडिया आया। मैंने सोचा क्यों ना वो यहाँ पर नहीं है तो अपना बदला ले लिया जाए। मैंने एक बड़ा सा पत्थर उठाया और उस कार के शीशे को तोड़ दिया ताकि मेरा बदला मुझे मिल सके और जब वो वापस आएगा तब वो मुझे पकड़ भी नहीं पाएगा और मुझे ढूंढता रहेगा और मैं उसे कभी नहीं मिलूँगा। यही सब चीज़ें सोचता हुआ मैं बहुत ही ज़्यादा खुश हो रहा था। उसकी कार का शीशा तोड़ने के बाद मैं वहाँ से तुरंत भागा। लेकिन तभी अचानक से ऐसा कुछ हुआ जिसे देखने के बाद मेरी रूह कांप गई। मैंने किसी के चिल्लाने की आवाज़ सुनी और वो जो आवाज़ थी वो और किसी की नहीं बल्कि उसी बदमाश की थी, क्योंकि मेरी थोड़ी बहुत तो उससे बातचीत हुई थी बाहर और मैं उसकी आवाज़ को पहचान गया था। वो चिल्लाता हुआ जंगल से बाहर निकला और उसकी हालत बहुत ही ज़्यादा भयानक थी। उसकी एक आँख किसी ने निकाल ली थी और उसका हाथ टूटा हुआ था और वो पूरा ऊपर से नीचे तक खून से सना हुआ था। जिस डायरेक्शन से वो भागता हुआ आया था उसी डायरेक्शन से एक और भयानक सी आवाज़ आई और वो आवाज़ और भी ज़्यादा डरावनी थी। उस बदमाश की हालत देखकर मैं इतना ज़्यादा डर गया कि मुझे चक्कर आने लगी, क्योंकि मैंने पहली बार किसी को इतनी बुरी हालत में देखा था। वो भागता हुआ मेरे पास आया और हाथ पैर जोड़ने लगा। उसने मुझसे कहा, वो, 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 वो आ रहा है, वो आ रहा है, वो, वो आ रहा है, भागो यहाँ से, भागो भागो, मुझे यहाँ बैठा लो, मुझे कार में बैठा लो, मुझे ले चलो यहाँ से। उसकी बातें और व्यवहार देखकर साफ पता चल रहा था कि वो पागल हो चुका है। उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर वो क्या बोल रहा है। उसने पूरी तरह से उसने पूरी तरह से अपनी मानसिक संतुलन को खो दिया था। मैंने उसे सहारा दिया और उसे कार के पास ले जाने लगा। तभी अचानक से वो ज़मीन पर धड़ाम से गिरा और उसकी साँसें रुक गई। मुझे समझ नहीं आया कि आखिर इसकी मौत हुई कैसे। माना वो बहुत बुरी हालत में था, लेकिन अचानक से ही उसने दम तोड़ दिया और उसके बाद मैं बहुत ही ज़्यादा डर गया। मैं उस कार के नीचे जाकर छुप गया ताकि वो जो कोई भी है जिसने इस बदमाश का इतना बुरा हाल किया है वो मुझे ना देख ले। और मैं कार के नीचे छुपकर देखने लगा तो मुझे वही भयानक आवाज़ फिर से सुनाई दी।
मैंने देखा कि एक पतला सा जीव जंगल से बाहर निकल कर आया, जो दिखने में बिल्कुल भी आम नहीं था। उसके सर पर हिरन जैसी सींगें थी और शरीर बहुत ही ज़्यादा पतला, इतना ज़्यादा पतला कि उसकी हड्डियाँ नज़र आ रही थी और उसके मुँह पर पूरा खून लगा हुआ था। ऐसा लग रहा था जैसे उसने किसी का मांस खाया। मैं कार के नीचे छुपा छुपा सब कुछ देख रहा था और यही भगवान से प्रार्थना कर रहा था कि वो जो कोई भी है उसे मेरे बारे में पता ना चले। तभी मेरी आँखों के सामने वो अजीब सा दिखने वाला दानव उस बदमाश की लाश के पास आया और उस दानव ने अपनी एक उंगली उस बदमाश की आँख में डाली और उसकी आँख जो थी, जो सिर्फ़ एक ही बची थी, उसे निकाल लिया और उसे रसगुल्ले की तरह खा गया। उसके बाद उस दानव ने उस बेजान लाश की कई टुकड़े करे और उसके शरीर से जितनी भी ऑर्गन्स थे सबको निकाल कर खाने लगा और उसका जो खून था वो पूरे सड़क पर फैल गया। ऐसा लग रहा था जैसे कोई आदमी मुर्गा खा रहा हो और नज़ारा वही था, बस फ़र्क इतना था कि इस बार आदमी शिकार बना था दानव का, जैसे हमेशा मुर्गा शिकार बनता है आदमी का। उस दानव ने उस बदमाश की लाश का कोई हिस्सा नहीं छोड़ा। उसने सिर्फ़ छोड़ा तो उस सड़क पर बिखरा हुआ खून, बाकी पूरी लाश को वो खा गया। और उसके बाद सड़क पर जहाँ जिस हिस्से पर ज़्यादा खून था, उस खून को उसने अपनी जीभ से चाट लिया। और ये सब मैं बस ज़िंदा लाश बनकर उस गाड़ी के नीचे छुपा छुपा देख रहा था। ये सब देखते देखते मेरी आँखों ने, मेरे दिल ने और दिमाग ने तीनों ने जवाब दे दिया और घबराहट और डर से मेरी आँखों के सामने अंधेरा छाने लगा और मैं कब बेहोश हो गया मुझे खुद पता नहीं चला। सुबह जब मेरी आँखें खुली तब मैंने देखा कि मुझसे कार के नीचे लाश की तरह पड़ा हुआ हूँ और जब मैं उस कार के नीचे से निकला तब मैंने ज़मीन पर सूखा हुआ खून देखा और आसपास का नज़ारा देखा। तो दिन के वक्त वो सड़क एकदम नॉर्मल नज़र आ रही थी और वो जंगल भी। लेकिन जो कुछ भी मैंने देख लिया था उसके बाद मेरा शरीर पूरा कमज़ोरी से सूख गया था। मैंने अपना फ़ोन निकाल कर देखा तो मेरे बॉस के बीस मिस कॉल थे।
और उस वक्त मैंने अपनी किस्मत को मान लिया कि मेरी किस्मत बहुत ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि अगर ये बीस मिस कॉल उस दानव के रहते हुए आ जाते तो उस दानव को पता चल जाता कि मैं कार के नीचे छुपा हुआ हूँ। और उसके बाद उसने उस बदमाश की लाश को तो पचा ही लिया था, वो मेरी लाश को भी पचा लेता। लेकिन आज भी मुझे उस दानव की पूरी शक्ल याद है। वो दिखने में बहुत ही ज़्यादा भयानक और डरावना था। उसके वो हिरन जैसे सींग, राक्षस जैसे दांत और उसका खून से सना हुआ चेहरा। जरा आप बताइए, अगर आप ऐसे हालातों में फंस जाए कि आप कार के नीचे छुपे हुए हैं और आपके सामने एक आदमखोर दानव वेंडिगो एक लाश को खा रहा है, उसके शरीर के हिस्से निकाल निकाल कर खाए जा रहा है और उसका खून ज़मीन पर बिखरे जा रहा है, तब आपकी हालत क्या होगी? लेकिन याद रखिए, अगर आपने चिल्लाया तो अगली बारी आपकी होगी। तो ये थी आज की कहानी और मुझे पूरी उम्मीद है आप सभी को सुनने में मज़ा आया होगा। अगर आप सभी को सुनने में मज़ा आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना और भाई मैं जितनी जल्दी हो सके कोशिश करूंगा वेयरवुल्फ वर्सेस वैम्पायर की सीरीज लाने की। तो तब तक के लिए मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. Like ही मैं 500 लाइक्स का लाइक ज़रूर कर देना।